हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। ये हमारी Python सीरीज़ की ट्वेंटी फर्स्ट वीडियो होने वाली है और आज की वीडियो में हम बात करने वाले data types के बारे में। हमने अभी तक काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में बात कर ली है और हमने अभी तक data types के बारे में बात कर ली है। आज की वीडियो में हम एक सेपरेट वीडियो क्रिएट कर रहे हैं data types के बारे में, जिसमें हम लोग data types कितनी टाइप के होते हैं Python में और कौन कौन से data types होते हैं और किस तरीके से हम type conversion करते हैं data types की में, इसके बारे में बात करने वाले हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग और काफ़ी बेसिक वीडियो होने वाली है जो आगे काफ़ी ज़्यादा आपके काम आएगी और मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप वीडियो पूरी एंड तक देखिए, क्योंकि काफ़ी सारी नई चीज़ों के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारी Python प्लेलिस्ट को एक्सेस नहीं किया है तो जल्दी जाकर Python प्लेलिस्ट को एक्सेस कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि चैनल का अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी आज की वीडियो को बिना किसी देरी के। हाँ तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर हम हमारे कंप्यूटर स्क्रीन में आ चुके हैं और आज की वीडियो में हम बात करने वाले data types के बारे में। Python में हमारे पास काफ़ी सारे data types अवेलेबल होते हैं। सबसे पहला है none, integer, string, list, tuple, set और उसके बाद हमारे पास आता है रेंज और इसके बाद आता है डिक्शनरी। तो इस टाइप से हमारे पास data types अवेलेबल हो, हो जाते हैं। और आज की वीडियो में हम इन data types के बारे में बात करेंगे और किस तरीके से हम data types के बीच type conversion करते हैं इसके बारे में भी आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं नन की। तो आपने दूसरी अगर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज क्रिएट करी होगी तो आपको पता होगा हम एम्प्टी वेरिएबल्स को क्रिएट कर सकते हैं, यानी ऐसे वेरिएबल्स जो बिल्कुल एम्प्टी हो, यानी उनकी वैल्यू एकदम नल हो। तो उसमें क्या होता है, आप दूसरे किसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की बात करते हो तो सिंपली आपको अगर कोई एम्प्टी वेरिएबल क्रिएट करना पड़ता है तो वेरिएबल का नाम डाल के आप उस वेरिएबल में नल वैल्यू को एंटर करते हैं। लेकिन Python में अगर आपको एक एम्प्टी वेरिएबल को क्रिएट करना है, यानी नन data type को क्रिएट करना है, तो सिंपली आपको करना पड़ेगा, सिंपली अगर आप एक वेरिएबल क्रिएट करेंगे, जैसे कि मैं एक वेरिएबल क्रिएट करता हूँ वेयर नाम से और इसकी वैल्यू मैं कर दूंगा एम्प्टी, तो यहाँ पर हमारा एक एम्प्टी data type क्रिएट हो चुका है। और ये अगर यहाँ पर मैं वेयर लिख के यहाँ पे अगर मैं नया एक वेरिएबल क्रिएट करता हूँ, यहाँ पे क्रिएट करता हूँ टेस्ट इज इक्वल्स नन, यहाँ पे मैं लिखता हूँ नन, तो अब एक नन नाम का हमारा data type यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। अगर मैं आपको यहाँ पर टेस्ट की वैल्यू को अगर टाइप यहाँ पे चेक करके बताऊँ तो यहाँ पर आप देखिए हमारे टेस्ट की जो टाइप यहाँ पर आ रहा है, रिटर्न हो रहा है Python में, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर क्लास रिटर्न हो रही है और यहाँ पर हमारा टाइप रिटर्न हो रहा है नन टाइम। तो इस तरीके से आप एक एम्प्टी data type को क्रिएट कर सकते हैं जिसकी वैल्यू एकदम नल हो, यानी बिल्कुल एम्प्टी हो। आप इसकी वैल्यू को बाद में चेंज कर सकते हैं। जैसे कि अगर मैं इसी एम्प्टी की वैल्यू को चेंज करके टेस्ट नाम की एक उसी वैल्यू में एक नंबर को यहाँ पे एंटर करता हूँ तो यहाँ पर आप देखिए अब हमारी जो टाइप की टेस्ट की जो टाइप आ रहा था वो नन आ रहा था। अगर वापस मैं इसी टेस्ट के टेस्ट वेरिएबल के टाइप को अगर मैं चेंज करके बताऊँ तो यहाँ पर आप देखिए अब हमारा जो टाइप है वो इंटीजर आ रहा है क्योंकि मैंने उसकी वैल्यू को चेंज कर दिया, यानी हमारी जो प्रीवियस वैल्यू थी नन, उस वेरिएबल में एक नई वैल्यू को यहाँ पे एंटर कर दिया है। तो इस तरीके से आप Python में किसी भी वेरिएबल की वैल्यू को चेंज कर सकते हैं। अगर कोई वेरिएबल नन टाइप का है तो उसको इंटीजर में कन्वर्ट कर सकते हैं, अगर कोई इंटीजर टाइप का है तो उसकी वैल्यू को चेंज करके आप सिंपली उसी वेरिएबल को इंटीजर, स्ट्रिंग किसी भी टाइप में चेंज कर सकते हैं। अगर आपको कोई इंटीजर टाइप का वेरिएबल को क्रिएट करना है, जैसे कि अगर मैं यहाँ पर लिखूँ नंबर नम वेरिएबल, उसमें कुछ भी वैल्यू को एंटर करूँ, जैसे कि मैं इधर 99 वैल्यू को एंटर कर रहा हूँ, तो यहाँ पर हमारा एक वेरिएबल क्रिएट हो गया है जिसका data type है int, I N T int. अगर मैं इसका टाइप चेक करके बताऊँ तो आप इधर टाइप लिख के नम लिख सकते हैं और यहाँ पर आप देखिए हमारा क्लास I N T एक data type क्रिएट हो गया है। तो किसी भी वेरिएबल का data type को चेक करने के लिए सिंपली Python में आपको टाइप कीवर्ड पर एंटर करना है और ब्रैकेट्स में आपको जिस भी वेरिएबल का data type को चेक करना है उस वेरिएबल की, उस वेरिएबल का नाम आपको एंटर करना है। तो सिंपली आपको वो वेरिएबल किस data type से बिलोंग करता है वो एक क्लास आपको रिटर्न कर देगा। जैसे कि हमारा जो नंबर वेरिएबल था उसका अगर मैंने यहाँ पर टाइप चेक करा तो हमारा रिटर्न हुआ इंटीजर, यानी हमारा जो वेरिएबल है नम वो इंट data type से बिलोंग करता है। अगर मैं एक नया data type क्रिएट करता हूँ, जैसे कि एक data type होता है हमारा नेम, अगर मैं नेम को अगर एंटर करूँ और यहाँ पे लिखूँ name is equals to Mohit, तो आप देख सकते हैं, आपको देख के तो पता पड़ रहा है कि हमारा जो नेम वेरिएबल है वो एक स्ट्रिंग है, यानी एक स्ट्रिंग है, यानी पूरे कैरेक्टर से क्रिएट हुआ है। अगर मैं इसका टाइप चेक करके आपको बताऊँ तो यहाँ पर आप देखिए हमारा जो नेम है उस नेम का जो data type है वो आपको एस टी आर यानी स्ट्रिंग आपको रिटर्न होगा। तो इस तरह से आप Python में एक स्ट्रिंग टाइप data type को क्रिएट कर सकते हैं। इसी के साथ में हमने अभी तक देखा कि इंटीजर और हमने स्ट्रिंग और नन के बारे में देख लिया। ये हमारे स्टैटिक data types है, यानी इसमें सिर्फ एक एक वैल्यू हमारी होती है। लेकिन अब जो हम data types के बारे में बात करेंगे जैसे कि लिस्ट, टपल, सेट, रेंज, ये हमारे सीक्वेंस data type होते हैं, यानी sequence data type in sense जैसे कि लिस्ट के बारे में बात करूँ तो कलेक्शंस ऑफ डेटा के बारे में बात करते हैं हम, यानी कलेक्शंस ऑफ डेटा क्या होता है, एक ऐसी चीज़ यानी एक ऐसा बॉक्स टाइप हमारा data type जिसके अंदर हमारी काफ़ी सारी वैल्यूज़ हो सकती है। उस कलेक्शन के अंदर आपके नंबर्स भी हो सकते हैं, स्ट्रिंग्स भी हो सकती है, कैरेक्टर्स भी हो सकते हैं। आपके कलेक्शंस के अंदर के अंदर भी एक कलेक्शंस प्रेजेंट हो सकती है। जैसे कि अगर मैं आपको एक लिस्ट क्रिएट करके बताऊं, यहाँ पर मैं लिखता हूँ L S T is equals to, अगर आपको Python में लिस्ट क्रिएट करनी है तो सिंपली आपको स्क्वायर ब्रैकेट्स का यूज़ करना पड़ेगा और उसके अंदर आप कुछ भी वैल्यूज़ को एंटर कर सकते हो। जैसे कि अगर मैं एंड वैल्यूज़ एंटर करना स्टार्ट करता हूँ ट्वेंटी थ्री, थर्टी फाइव और फोर्टी नाइन। अब ऐसा नहीं है कि किसी भी लिस्ट के अंदर सिर्फ एक ही टाइप के data types को एंटर कर सकते हो। जैसे कि मैंने अभी तीन इंटीजर टाइप data types को एंटर किया, यानी तीन इंटीजर नंबर्स को एंटर किया। मैं इन इंटीजर्स के अंदर भी और भी नंबर्स को एंटर कर सकता हूँ। जैसे कि अगर मैं इसी के अंदर स्ट्रिंग को ऐड कर देता हूँ। आप देखिए हमारा स्ट्रिंग भी इसके अंदर लिस्ट के अंदर एंटर हो जाएगा। मैं एक और स्ट्रिंग एंटर कर देता हूँ, मैं एक यतीश नाम से स्ट्रिंग एंटर कर देता हूँ और इसको क्लोज कर देता हूँ। अगर मैं आपको इस लिस्ट को प्रिंट करूँ तो यहाँ पर आप देखिए हमारी लिस्ट यहाँ पर आउटपुट में हमारे पास आ चुकी है। लेकिन अगर मैं इस लिस्ट का टाइप चेक करके बताऊँ तो मैं क्या करूँगा, टाइप लिखकर हमारा जो लिस्ट वेरिएबल है एल एस टी नाम का, उसका टाइप चेक करूँ तो यहाँ पर आप देखिए हमारी यहाँ पर क्लास रिटर्न हो रही है लिस्ट नाम की, क्योंकि हमने एक लिस्ट क्रिएट करी है तो जो भी हमारा data type होता है तो हमारा वो आउटपुट में आ जाता है। तो हमने जो लिस्ट क्रिएट करी है Python में, उसी लिस्ट को data type में भी हम लिस्ट ही कहते हैं। और जैसा कि मैंने बताया ऊपर की तरफ हमारे इंटीजर के बारे में हमने बात कर ली। इंटीजर के अलावा भी हमारे पास दो या तीन चीज़ें होती है, उसके बारे में भी हम बात कर लेते हैं। जैसे कि सबसे पहले हमने देख लिया इंटीजर, तो इंटीजर के अलावा भी हम हमारे पास चार चीज़ें होती है, इंटीजर, फ्लोट, कॉम्प्लेक्स नंबर भी होता है हमारे पास, तो उसके बारे में भी हम लोग देख लेते हैं कि अगर इंटीजर क्या होता है, इंटीजर होता है होल नंबर, यानी 99, 49 ऐसे नंबर्स जो कंप्लीट फॉर्म में हो, ऐसे नंबर्स यानी कंप्लीट फॉर्म में हो, यानी जिसके पीछे पॉइंट में नहीं आ रहा, फ्रैक्शंस में नहीं है, या फिर किसी नंबर में आयोटा प्रेजेंट नहीं है, उसको हम कहते हैं इंटीजर्स। अब फ्लोट हमारे पास सेकंड टाइप आता है Python में, data type आता है। तो फ्लोट क्या होता है, फ्लोट इस टाइप के नंबर होते हैं जो फ्रैक्शंस में हमारे पास अवेलेबल होते हैं, यानी जिनके पीछे डेसिमल होता है, जिन नंबर्स में डेसिमल्स होता है उसको हम कहेंगे फ्लोट। जैसे कि अगर मैं आपको एक फ्लोट नंबर क्रिएट करके बताऊं, मैं लिखूंगा एफ एल टी, मैं एक वेरिएबल क्रिएट करूंगा एफ एल टी और उस वेरिएबल के अंदर मैं एक फ्लोट नंबर को एंटर करूंगा, मैं लिखूंगा 3.5 और मैं इसको एक वेरिएबल क्रिएट कर दिया। अगर मैं आपको टाइप चेक करके बताऊं इस एफ एल टी वेरिएबल का, मैं क्या करूंगा एफ एल टी का टाइप चेक करके आपको बताऊंगा, तो यहाँ पर आप देखिए हमारा यहाँ पर रिटर्न हो रहा है फ्लोट। तो इस तरीके से हमने देखा फ्लोट हमारा data type होता है। इसी के साथ में हमारा एक data type होता है कॉम्प्लेक्स नंबर्स। अगर आप, अगर आप मैथमेटिक्स के स्टूडेंट्स हो तो आपको पता होगा कॉम्प्लेक्स नंबर मैथमेटिक्स का एक ऐसा टॉपिक है जो होता है इमेजिनरी नंबर, यानी उन नंबर जिनकी वैल्यू हम फाइंड आउट नहीं कर सकते और जिन नंबर पे under root minus one present होता है, यानी आयोटा बोलते हैं उसको, अगर वो आपके नंबर प्रेजेंट है तो वो एक आपका कॉम्प्लेक्स नंबर हो जाएगा। और कॉम्प्लेक्स नंबर का लिखने का एक तरीका होता है ए प्लस बी जे, यानी ए प्लस बी जे। जैसे कि अगर मैं एक नंबर क्रिएट करता हूँ और टेस्ट नाम से अगर मैं एक नंबर क्रिएट करता हूँ या और उसमें मैं लिखता हूँ थ्री प्लस एट जे और एंटर करता हूँ, और अगर मैं इस नम इस टी ई एस टी टेस्ट की और टाइप चेक करता हूँ तो यहाँ पर आप देखिए हमारी क्लास हमारे पास होगी कॉम्प्लेक्स नंबर। तो ये हमने देख लिया, कॉम्प्लेक्स नंबर के बारे में भी देख लिया और हमने देख लिया फ्लोट के बारे में, हमने देख लिया इंटीजर के बारे में। अब हम देखते हैं कि किस तरीके से हम इन तीनों में type conversion करते हैं।
जैसे कि अगर हमारे पास एक नंबर है, जैसे कि एक नंबर है हमारे पास 99, अब मुझे इस 99 को फ्लोट में कन्वर्ट करना है, तो क्या कर सकता हूँ मैं इस 99 में एक नई वैल्यू को एंटर कर सकता हूँ, जैसे कि 99 में 99.1234 कुछ भी डाल के इसको एक फ्लोट में कन्वर्ट कर सकता हूँ। लेकिन Python में हमारे पास इनबिल्ट मेथड्स होते हैं जिसको हम कहेंगे type conversion, जिसका यूज़ करके आप किसी भी नंबर को फ्लोट में कन्वर्ट कर सकते हैं, फ्लोट को इंटीजर में कन्वर्ट कर कर सकते हैं, कॉम्प्लेक्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। आप जिस चाहो इसमें आपके नंबर को कन्वर्ट कर सकते हो। जैसे कि अगर मुझे नंबर को, हमारे नंबर को फ्लोट में कन्वर्ट करना है तो मैं लिखूंगा, आ, मैं लिखूंगा टाइप, मैं क्या लिखूंगा टेम्प लिखूंगा और इधर लिखूंगा मैं, मैं क्या चाहता हूँ, मैं हमारा जो नंबर है उस नंबर को कन्वर्ट करना चाहता हूँ फ्लोट के अंदर। तो मैं क्या कर सकता हूँ, वापस नंबर की वैल्यू को ही चेंज कर देता हूँ। मैं लिखता हूँ नंबर इज इक्वल्स टू, और मैं क्या चाहता हूँ फ्लोट का यूज़ करना चाहता हूँ। तो आप इस जिस भी वेरिएबल को फ्लोट में कन्वर्ट करना चाहते हैं उसमें आपको फ्लोट लिखना है और उसके जो स्ट्रिंग है यानी उसके अंदर जो आपके पैरामीटर्स है उस पैरामीटर्स में उस वेरिएबल को आपको पास करना है। सिंपली मैं क्या करना चाहता हूँ, मैं हमारा जो नंबर है उसको फ्लोट में कन्वर्ट करना चाहता हूँ, तो मेरे को यहाँ पे फ्लोट कीवर्ड लिखना है और ब्रैकेट्स का यूज़ करके जो भी आपको वेरिएबल चेंज करना है उस वेरिएबल को उसमें पास करना है। अभी आप देखिए मैंने नंबर को अभी फ्लोट में चेंज कर दिया। अगर मैं आपको नंबर वापस प्रिंट करा के दिखाऊं, जो हमारा नंबर था 99, अब वो हो चुका है 99.0। अगर मैं उसका टाइप आपको चेक करके बताऊं, जो कि हमारा ऊपर आ रहा था इंटीजर, अब उसका टाइप आएगा फ्लोट। तो इस तरीके से आप किसी भी नंबर को फ्लोट में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसी के साथ में आप किसी भी फ्लोट में जो आपके पास नंबर प्रेजेंट है उस फ्लोट वाले नंबर को भी इंटीजर में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे कि अगर मैं, हमारे पास है फ्लोट वाला नंबर और फ्लोट वाला नंबर हमारे पास आ रहा है F L T is equals to three point five, मैं लिखता हूँ। अगर आपको एफ एल टी प्रिंट कराता हूँ और उसका टाइप भी आपको चेक करके बताता हूँ, सबसे पहले लिखता हूँ एफ एल टी, मैं एफ एल टी का टाइप भी चेक करूँगा। तो यहाँ पर आप देखिए क्लास फ्लोट। मैं क्या चाहता हूँ, मैं एफ एल टी को इंटीजर में कन्वर्ट करना चाहता हूँ। तो सिंपली मैंने इंटीजर कीवर्ड लिखा और मैं जो भी वेरिएबल को इंटीजर में कन्वर्ट करना चाहता हूँ वो इंटीजर की यहाँ पे वैल्यू लिख दी और एंटर प्रेस कर दिया। अब अगर मैं वापस अगर आपको एफ एल टी का टाइप चेक करके बताऊँ, मैं लिखूँगा एफ एल टी टाइप और एंटर प्रेस करूँगा तो यहाँ पर आप देखिए जो हमारा एफ एल टी पहले फ्लोट क्लास से बिलोंग कर रहा था, अब वही एफ एल टी हमारा इंट क्लास से बिलोंग कर रहा है। तो इस तरीके से आप किसी भी दो नंबर्स के बीच type conversion कर सकते हैं। आप एक कॉम्प्लेक्स नंबर भी क्रिएट कर सकते हैं। मैं एक नया कॉम्प्लेक्स नंबर क्रिएट करके बताता हूँ आपको। मैं क्या लिखूंगा, मैं लिखूंगा कॉम्प्लेक्स और कॉम्प्लेक्स नंबर लिखूंगा तो कॉम्प्लेक्स लिखना पड़ेगा मेरे को। मैं लिखूंगा कॉम्प्लेक्स न्यू।
is equals to और कॉम्प्लेक्स नंबर क्रिएट करने के लिए जैसे कि आप देखें हमने, हमको किसी भी इंट को फ्लोट में कन्वर्ट करना है तो फ्लोट कीवर्ड का यूज़ करा, किसी भी फ्लोट को इंटीजर में कन्वर्ट करना है तो हमने यहाँ पर इंट कीवर्ड का यूज़ करा। अब हमें एक कॉम्प्लेक्स नंबर क्रिएट करना है तो बाय द सिंपली सिंपल सी बात है, हमको यहाँ पर कॉम्प्लेक्स कीवर्ड का यूज़ करना पड़ेगा। और जैसा कि हमने बात करी कॉम्प्लेक्स जो नंबर होता है वो दो नंबर से क्रिएट होता है, तो हमें यहाँ पे दो वैल्यू को पास करना पड़ेगा। सबसे हमारे पहले हमारी वैल्यू होगी रियल वैल्यू और सेकंड वाली वैल्यू हमारी इमेजिनरी वैल्यू। तो अभी क्या कर सकता हूँ, अभी मैं रियल वैल्यू में हमारे नम को पास कर देता हूँ और हमारी इमेजिनरी वैल्यू में एफ एल टी यानी फ्लोट को पास कर देता हूँ और एंटर प्रेस करता हूँ। अब अगर मैं आपको कॉम्प्लेक्स मैं करूँगा कॉम्प्लेक्स न्यू को यहाँ पर आपको प्रिंट करा के दिखाऊँ, मैं क्या रहा हूँ कॉम्प्लेक्स न्यू को आपको प्रिंट करा के दिखाऊँ, तो यहाँ पर आप देखिए 99.3 हमारा कॉम्प्लेक्स नंबर आ गया। और अगर इसका टाइप भी चेक करके आपको बताऊँ, मैं कॉम्प्लेक्स न्यू का टाइप चेक करके बताऊँगा आपको, तो यहाँ पर टाइप चेक भी करूँगा तो यहाँ पर आपको क्लास कॉम्प्लेक्स रिटर्न होगा। तो इस तरीके से आप data types का यूज़ कर सकते हैं, data types का यूज़ कर सकते हैं और किसी भी नंबर के बीच type conversion कर सकते हैं। और नेक्स्ट हम बात करेंगे बूलियंस के बारे में। तो बूलियंस data types क्या होते हैं, हमारे पास किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में दो पॉसिबिलिटीज़ अवेलेबल होती है, जिसको पॉसिबिलिटीज़ को हम कहते हैं ट्रू और फॉल्स। तो Python और दूसरी जितनी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है सब में आपको बूलियन प्रेजेंट हो जाएंगे। किसी भी आप कंडीशन के बारे में हमने कंडीशनल स्टेटमेंट्स के बारे में बात करी, उसमें हम लोग इफ़ स्टेटमेंट का यूज़ करते हैं और इफ़ स्टेटमेंट का यूज़ करने के बाद में हमने देखा था कि हम एक कंडीशन उसके सामने प्रेजेंट करते हैं और उस कंडीशन की वैल्यू या तो आपकी ट्रू हो सकती है या फॉल्स हो सकती है। तो उसी ट्रू और फॉल्स को हम कहेंगे बूलियन data types. और बूलियन data types को लिखने का हमारा सिंपल तरीका होता है कि बूल आप जब भी इधर लिखोगे तो हमारा यहाँ पे बूलियन data types हमारा यहाँ पे रिटर्न होगा। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ बूल क्लास बूल हमारा यहाँ पे आ चुका है और यहाँ पर आप देख सकते हैं बूलियन data types को जैसे ही मैं यहाँ पे बूल लिखता हूँ तो यहाँ पर हमारे सिंपली क्लास रिटर्न होती है बूल नाम की। तो इस तरीके से आप बूलियन data types के बारे में देख सकते हैं। और जैसे कि अगर मैं एक ए नाम का वेरिएबल क्रिएट करूँ, जिधर लिखता हूँ A is equals to five, B is equals to three, और अगर मैं यहाँ पर एक कंडीशन को लिखूँ, मैं एक कंडीशन लिखता हूँ न्यू, और यहाँ पर मैं एक कंडीशन चेक करता हूँ। मैं क्या करूँगा, मैं इधर चेक करूँगा कि अगर हमारी ए की वैल्यू छोटी है थ्री की वैल्यू से, तो यहाँ पर हमारी ट्रू या एक फॉल्स वैल्यू हमारी न्यू में स्टोर हुई होगी। अगर मैं आपको न्यू प्रिंट करा के दिखाऊँ तो यहाँ पर आप देखिए हमारी फॉल्स शो हो रहा है, क्योंकि हमारी ए की जो वैल्यू है वो फाइव है और फाइव कभी भी थ्री से छोटा नहीं होता है, तो हमारी यहाँ पे फॉल्स रिटर्न हुई। अगर मैं इसका टाइप चेक करके बताऊँ न्यू का, न्यू का अगर मैं टाइप चेक करके बताऊँ तो यहाँ पर आप देखिए हमारी क्लास रिटर्न हुई है, data type की क्लास बूल नाम से यहाँ पर रिटर्न हुई है। अगर इसी को मैं न्यू करता हूँ और यहाँ पर लिखता हूँ new is equals to A is greater than B, और अगर मैं आपको वापस न्यू प्रिंट करा के दिखाऊँ तो आप कंडीशन को गौर से देखिए, कंडीशन हमारी है A is greater than B, क्योंकि ए की वैल्यू है फाइव और बी की वैल्यू थ्री है और फाइव हमारा थ्री से बड़ा होता है, इसलिए हमारा यहाँ पे रिटर्न हुआ है ट्रू। ट्रू। और वापस अगर आपको टाइप चेक करके मैं बताऊँ तो वापस हमारा टाइप में वही बूल data type हमारा यहाँ पे रिटर्न होगा, बूल data type की क्लास। तो इस तरीके से आप हमारे पास Python में बुलियन data types भी प्रेजेंट होते हैं और जिनकी वैल्यू होती है ट्रू और फॉल्स। और इसी के साथ में हम बात करेंगे लिस्ट के बारे में। लिस्ट के बारे में हमने पहले भी बात करी, वापस अब मैं आपको लिस्ट के बारे में बताऊँ। मैं एक लिस्ट क्रिएट करता हूँ लिस्ट नाम से, और लिस्ट में आप लिस्ट क्रिएट करने के लिए आप स्क्वायर ब्रैकेट का यूज़ कर सकते हैं। लिस्ट में आप कुछ भी वैल्यूज़ को एंटर कर सकते हैं। मैं इधर थोड़ी वैल्यूज़ को एंटर कर सकता हूँ। मैं लिस्ट के अंदर इंटीजर, फ्लोट, कॉम्प्लेक्स नंबर को भी ऐड कर सकता हूँ। जैसे कि अगर मैं कॉम्प्लेक्स नंबर भी यहाँ पे ऐड कर सकता हूँ और मैं स्ट्रिंग्स को भी एंटर कर सकता हूँ। और यहाँ पे एक मैंने लिस्ट क्रिएट करी है और काफ़ी रैंडम और अलग-अलग data types को यूज़ करके लिस्ट क्रिएट करी है मैंने। और जो मैं तो अभी आप क्या करूँगा, अगर मैं आपको टाइप चेक कर देता हूँ एल एस टी का, तो हमारी यहाँ पर एक लिस्ट हमारे सामने यहाँ पर आ जाएगी। लिस्ट तो हमने देख लिया, और टपल लिस्ट क्या होता है? लिस्ट होता है सीक्वेंस ऑफ डेटा, यानी लिस्ट के अंदर आप किसी भी एंट्री को चेंज कर सकते हो, यानी म्यूटेबल होती है। लिस्ट हमारी होती है म्यूटेबल data type, यानी इसकी वैल्यू को आप चेंज कर सकते हो। अगर आपने हमारी लिस्ट और कलेक्शंस ऑफ डेटा वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप वो जाके चेकआउट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे आई बटन पे भी वो वीडियो आपके लिए अपलोड कर दूंगा, या फिर चेकआउट कर सकते हैं आप उस वीडियो को वहाँ से भी। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे भी आपको लिस्ट वाली वीडियो अवेलेबल हो जाएगी, वो जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। इसी के साथ में नेक्स्ट हम बात करेंगे data type के बारे में, जिसका नाम है टपल। लिस्ट के तरह ये टपल काम करता है, लेकिन जहाँ पर हमारी लिस्ट म्यूटेबल होती है और लिस्ट की वैल्यू को हम चेंज कर सकते हैं, टपल हमारा इम्यूटेबल होता है, यानी टपल की वैल्यू को हम चेंज नहीं कर सकते। टपल को क्रिएट करने के लिए मैं लिखता हूँ टी पी एल ई, और एक टपल क्रिएट करने के लिए आप सिंपली राउंड ब्रैकेट का यूज़ करके सिंपली आप जो भी वैल्यू को आप एंटर करना चाहे वो वैल्यू एंटर कर सकते हैं। मैं एक इंटीजर, फ्लोट, कॉम्प्लेक्स नंबर और यहाँ पर एक कॉम्प्लेक्स नंबर को भी एंटर करूँगा और एक स्ट्रिंग को यहाँ पर एंटर करके बता देता हूँ। और यहाँ पर अगर मैं टाइप चेक करके बताऊँ आपको, type of T P L E, तो यहाँ पर हमारा रिटर्न हुआ है टपल। तो टपल हमारा होता है म्यू इम्यूटेबल और लिस्ट हमारी होती है म्यूटेबल। और ये दोनों चीज़ें होती है वो इंडेक्सिंग पे काम करती है, यानी हर एक कैरेक्टर का, यानी हर एक एंट्री का हम खुद का एक इंडिविजुअल इंडेक्स नंबर होता है। जैसे कि अगर मैं आपको लिस्ट प्रिंट करके बताऊँ, वापस मैं आपको लिस्ट प्रिंट करके बताऊँ, तो फर्स्ट टाइम जो लिस्ट प्रिंट हुई थी और सेकंड टाइम जो लिस्ट प्रिंट हुई थी वो बिल्कुल सेम होगी, यानी हर कैरेक्टर अपनी खुद की एक जगह पर होगा। ट्वेंटी थ्री का zero index, thirty five, five point zero, फिर एक कॉम्प्लेक्स नंबर, फिर मोहित हमारे स्ट्रिंग। इसी के साथ में अगर मैं आपको टपल भी प्रिंट करके बताऊं तो टपल भी हमारा सेम प्रिंट होगा हर बार। मैं जितनी बार भी यहाँ पर टपल प्रिंट कराने की कोशिश करूँगा हर बार हमारा टपल सेम प्रिंट होगा। लेकिन हमारे पास कलेक्शन ऑफ डेटा में एक और data type होता है जिसका नाम होता है सेट। सेट एक ऐसा data type होता है जो कलेक्शंस ऑफ यूनिक डेटा होता है, यानी उसमें कोई इंडेक्सिंग काम नहीं करती। और collections of unique data in sense, अगर आपकी लिस्ट में कोई एंट्री को रिपीट हो रही है तो लिस्ट वो एंट्री बार बार रिपीट करेगा। लेकिन सेट में ऐसा नहीं होता। अगर सेट में कोई एंट्री आपकी बार बार रिपीट हो रही है तो सेट उसको एक ही बार प्रिंट कराएगा आपके लिए। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर सेट नाम का एक वेरिएबल क्रिएट करूँ या उस एस टी नाम के एक क्रिएट करने के लिए आपको सिंपली कर्ली ब्रैकेट्स का यूज़ करना पड़ेगा। मैं एक कर्ली ब्रैकेट्स का यूज़ करके सेट को क्रिएट करूँगा और सेट के अंदर मल्टीपल एंट्रीज को लिखूंगा। मैं यहाँ पर मल्टीपल एंट्रीज को यहाँ पर लिख रहा हूँ और आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर एक सेट को क्रिएट करा है। उस सेट के अंदर मैंने मल्टीपल टू डुप्लीकेट एंट्री करी है, यानी टू हमारे एक इंटीजर है उसकी डुप्लीकेट एंट्री यहाँ पर मैंने करी है। और अगर मैं आपको यहाँ पर सेट को प्रिंट करा के दिखाऊँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सेट में जो हमने टू की डुप्लीकेट एंट्री करी थी वो टू की डुप्लीकेट एंट्री नहीं हुई है, हमारा टू सिर्फ एक ही बार यहाँ पर हमारा प्रिंट हुआ है, क्योंकि सेट होता है वो यूनिक कलेक्शन ऑफ डेटा होता है, यहाँ पर डुप्लीकेट एंट्री काम नहीं करती है। और इसी के साथ में अगर मैं सेट को एस टी को वापस प्रिंट कर रहा हूँ तो हो सकता है कि हमारा जो इंडेक्सिंग है वो आगे पीछे हो सकते हैं, मैं इंडेक्सिंग नहीं कर रहा। जैसे कि लिस्ट में आपको अगर जीरोथ इंडेक्स वाला यानी फर्स्ट कैरेक्टर चाहिए तो आप सिंपली लिस्ट के आगे जीरोथ इंडेक्स लिखेंगे तो फर्स्ट कैरेक्टर आ जाएगा। लेकिन सेट के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं होता। सेट के अंदर अगर आपको फर्स्ट कैरेक्टर नहीं फाइंड आउट कर सकता, आपको पूरा सेट ही प्रिंट कराना पड़ेगा। और अगर मैं आपको टाइप ऑफ एस टी भी प्रिंट करा के बताऊँ तो आप देखते हैं हमारा यहाँ पे सेट हमारा यहाँ पे रिटर्न हो रहा है। तो इस तरीके से आपने लिस्ट, टपल और सेट में भी डिफरेंस देख लिया है। लास्ट हमारे पास जो data type आता है Python में वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको कहेंगे map data type. List, set और टपल में हमने बात करी कलेक्शन ऑफ data type की। डिक्शनरी में हमारी कलेक्शन ऑफ डेटा होती है, लेकिन डिक्शनरी में हमारे इंडेक्स काम नहीं करता। डिक्शनरी में हर वैल्यू के लिए खुद की एक पर्सनल की होती है, वो की आप खुद से क्रिएट कर सकते हैं। आप चाहो तो उस की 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 एक इंटीजर से क्रिएट कर सकते हो, आप आप की आपकी खुद की की क्रिएट कर सकते हो, इंटीजर भी हो सकती है, वो की स्ट्रिंग हो सकती है। मैं आपको एक एग्जांपल के साथ डिक्शनरी को एकदम अच्छी तरीके से समझा के बताता हूँ। डिक्शनरी को एक्सप्लेन करने के लिए मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ। एग्जाम्पल के लिए मैं एक ऐसा सिनेरियो ले रहा हूँ कि मेरे पास दो एम्प्लॉयज़ है और उन दो एम्प्लॉयज़ की मेरे पास नेम, एज और सिटी है, किस सिटी में वो लिव करते हैं और उनका डेटा मेरे को यहाँ पर डिक्शनरी में एंटर करना है। तो डिक्शनरी के डेटा एंटर करने के लिए मैं सिंपली एक डिक्शनरी क्रिएट करूँगा। मैं लिखूँगा माई एम्प्लॉयज़, माई एम्प्लॉय।
या फिर सिर्फ एम्प्लॉय लिख देता हूँ, employees is equals to. Dictionary को क्रिएट करने के लिए सिंपली आपको कर्ली ब्रैकेट्स का यूज़ करना पड़ेगा और कर्ली ब्रैकेट्स का यूज़ करने के बाद में आपको एक की और उसके करस्पॉन्डिंग आपको उसकी वैल्यू यहाँ पर लिखनी पड़ेगी। जैसे कि मेरे को यहाँ पर एक एम्प्लॉय का डेटा को यहाँ पर एंटर करना है, तो एम्प्लॉय का डेटा कुछ भी हो सकता है। सबसे पहले उसका हो सकता है नेम, नेम लिख दूंगा और उस नेम के आगे जो भी एम्प्लॉय है उसका नेम, जैसे कि मैं रुकूंगा मोहित, हमारे एम्प्लॉय का होगा मोहित होगा और एम्प्लॉय का नेम हो सकता है। उसके बाद हमारी एम्प्लॉय की एज हो सकती है और एज एक नंबर भी हो सकता है। आप की की वैल्यू को कुछ भी लिख सकते हैं, ज़रूरी नहीं है आपने की अगर एक स्ट्रिंग क्रिएट करी है तो आप वैल्यू भी स्ट्रिंग क्रिएट करो, वैल्यू एक नंबर भी हो सकती है, मैं वैल्यू नंबर लिख देता हूँ। और सिटी हो सकती है कि सिटी में आपका एम्प्लॉय वर्क करता है, तो सिटी मैं लिख देता हूँ अहमदाबाद, मैं यहाँ पर लिखना पड़ेगा अहमदाबाद, मैं सिटी भी यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। और यहाँ पर आप देखिए हमारी एक डिक्शनरी सक्सेसफुली क्रिएट हो चुकी है। मैं एंटर प्रेस करूँगा और अगर मैं आपको हमारी एम्प्लॉयज़ नाम की डिक्शनरी को अपडेट करा कर दिखाऊँ तो यहाँ पे डिक्शनरी में आप देखिए हमारे पास हमारे पास तीन वैल्यूज़ हैं। सबसे पहला है नेम, एज और सिटी। अगर हम लिस्ट की बात करते हैं तो अगर मेरे को हमारा नेम चाहिए होता, मेरे को इंडेक्स लिखना पड़ता ज़ीरो, लेकिन क्योंकि हमने एक डिक्शनरी क्रिएट करी है तो मेरे को अगर एम्प्लॉय का नेम चाहिए होगा तो सिंपली मैं लिखूंगा एम्प्लॉय और जो भी हमें को वैल्यू चाहिए, मेरे को चाहिए नेम एम्प्लॉय का, कोई बात नहीं, मैं डायरेक्ट लिख दूंगा नेम और यहाँ पर मेरे को एम्प्लॉय का नेम यहाँ पर रिटर्न हो जाएगा। मेरे को एम्प्लॉय किस सिटी में काम करता है वो चाहिए तो मैं लिखूंगा एम्प्लॉय और जो भी सिटी की वैल्यू मेरे को चाहिए तो मैं लिखूंगा सिटी और अब मैं यहाँ पे सिटी डालूंगा तो हमारी सिटी यहाँ पर आ जाएगी। अगर आपको डिक्शनरी को और डिटेल में पढ़ना है तो आप मेरी डिक्शनरी वाली वीडियो जाके चेकआउट कर सकते हैं। मैंने उस वीडियो में डिक्शनरी को एकदम बेसिक से लेकर एडवांस तक अच्छी तरीके से आपको समझाया है किस तरीके से आप डिक्शनरी क्रिएट कर सकते हो, डिफरेंट वेज बताया डिक्शनरी को क्रिएट करने के लिए और किस तरीके से आप डिक्शनरी को अच्छी तरीके से आपके प्रोजेक्ट्स में यूज़ कर सकते हो। आप ज़रूर से जाके उस वीडियो को चेकआउट कीजिए, उसमें एकदम डिटेल एग्जाम्पल्स के साथ में मैंने सब चीज़ों को समझाया, आपको ज़रूर समझ आएगा। और आपको कुछ भी दिक्कत आती, कुछ भी समझ नहीं आता तो आप इस वीडियो के नीचे भी मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर मैं आपको इस डिक्शनरी का टाइप चेक करूँगा तो बताऊँ तो अगर मैं इधर लिखूँगा डिक्शनरी टाइप ऑफ हमारा वेरिएबल, तो यहाँ पर हमारा टाइप ऑफ वेरिएबल आ रहा है डिक्ट। तो इस तरीके से हमने आज की वीडियो में हमने सारे data types के बारे में बात कर ली है। हमारे Python में हमारे पास data types हमारे पास अवेलेबल होता है। सबसे पहला था none, integer, float, complex number, boolean, string, list, tuple, set, dictionary. इस टाइप से हमारे पास टोटल टेन data types हमारे Python में अवेलेबल होते हैं। अगर हमारी उम्मीद से कुछ छूट गया तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बता दी बता देना, मैं नेक्स्ट वीडियो में उस चीज़ को ज़रूर कवर करूंगा और आपको अच्छी तरीके से समझाऊंगा। और वीडियो आपको अच्छी लग रही हो तो आप वीडियो लाइक करें, आपके दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए।
और हमारी इस Python प्लेलिस्ट को और काफ़ी ज़्यादा फैलाइए ताकि हम भी ट्रेंड कर सकते हैं और अच्छी चीज़ें आप दूसरे लोगों तक भी पहुँच सके। और अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि चैनल का अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। तो बस गाइज आज की वीडियो में इतना ही। कुछ भी आपको इस वीडियो से या फिर हमारी Python के प्लेलिस्ट से समझ नहीं आता तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। तो मिलते हैं आपको Python की नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।